So first question is Fire Hymn is written by, किसके द्वारा फायर हिम रिटन गया, रिटन है फायर हिम किसके द्वारा लिखी गई है? Walt Whitman, Keki N Daruwalla, W H Auden, Kamala Das. किसके द्वारा लिखे गया है? आंसर यहाँ पे मैंने लिख दिया है के के एन दारूवाला के द्वारा फायर हिम लिखी गई है। सेकंड क्वेश्चन है Keki N Daruwalla was born, Keki N Daruwalla born कब हुए थे? आपको पता होगा 1937 में उनकी पैदाइश हुई थी। Question number three, the poem Fire Hymn is about a, यानी कि फायर हिम जो क्वेश्चन है वो किसके बारे में है? About a human society, violence, burning ghat, war. किसके? बर्निंग घाट के ऊपर ये कविता लिखी गई है। The speaker belongs to religion, यानी कि जो स्पीकर हैं, कथाकार, सॉरी कथा, कथा तो नहीं है, कवि हैं, है ना, एक कविता है, तो जो पोएट है वो किस धर्म से रिलेट करते हैं? हिंदू, मुस्लिम, सिख या ज़ोरोस्ट्रियन। तो अभी तो मैंने आपको बताया कि वो पारसी धर्म के थे, और पारसी धर्म को क्या कहा जाता है? ज़ोरोस्ट्रियन कहा जाता है, तो वो ज़ोरोस्ट्रियन रिलीजन के थे। ठीक है, अब पांचवा question, the poem describes the scene of a, यानी कि कविता व्याख्या करता है एक दृश्य का, fire place, burning ghat, riot या हाउस अंडर फायर। किसका व्याख्या करता है? बर्निंग घाट का। आंसर यहाँ पे है burning ghat. Question number six, Sahitya Akademi award was given to Keki N Daruwalla. Sahitya Akademi award आपको मैंने इनके परिचय में बताया था कि साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है वो लेखकों को मिलने वाला बहुत ही बड़ा पुरस्कार है। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार के के एन दारूवाला को कब मिला था? 1984 को। Question number seven, Keki N Daruwalla is a well known writer, writer of, writer of poetry, novel, short story writer, comics. तो शॉर्ट स्टोरी है ना, शॉर्ट स्टोरी के राइटर ही बहुत ज़्यादा फेमस है, कविता भी कभी-कभी लिख दिया करते थे। The term Zoroastrian in Fire Hymn stands for, यानी कि ज़ोरोस्ट्रियन फायर हिम में क्या दर्शाता है? ज़ोरोस्ट्रियन का मतलब अभी मैंने आपको बताया कि पारसी धर्म होता है, तो यहाँ पे क्या है? हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी, क्या? पारसी। ठीक है। The nearest tower of silence according to the poem Fire Hymn was, यानी कि क्या, फा-, जो अभी मैंने आपको कविता में बताया था कि उन्होंने अपने बच्चों को दफनाया था क्योंकि टावर ऑफ साइलेंस उनके घर से बहुत ही दूर था, है ना। तो कितना दूर था? अ थाउजेंड माइल, एक हज़ार मील दूर था। Question number ten, the speaker in the poem Fire Hymn swears, यानी कि फायर हिम कविता में स्पीकर स्वेयर करते हैं, कसम खाते हैं। Once, twice, thrice, none of this, यानी कि ट्वाइस, दो बार कसम खाते हैं इस कविता में।
क्वेश्चन है who has composed the poem fire hymn? Fire hymn कविता को किसने कंपोज किया है? के एन दारूवाला, कमला दास, जे महापात्रा या फिर नन ऑफ this, यानी कि के के एन दारूवाला, है ना। Question number 12, K K N Daruwalla received Sahitya Akademi award in 1984। ये क्वेश्चन मैं दो बार लिख दिया, सॉरी इसके लिए। यहाँ पे है Daruwalla is has been a well known poet as well as, as well as, यानी <clears throat> अ, इस तरीके ये क्वेश्चन ऐसे दो, दो बार लिखा, लेकिन एक दूसरे तरीके का क्वेश्चन है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि Daruwalla has been a well known poet, यानी कि वो के के एन दारूवाला बहुत ही जाने माने कवि के साथ साथ और क्या रह चुके हैं, तो शॉर्ट स्टोरी राइटर भी रह चुके हैं, ठीक है। So the theme of Daruwala's poetry, यानी कि दारूवाला की कवि, कविता का जो थीम है वो क्या था? Love, death, domination, cynicism, plight of human society and violence, ठीक है। Daruwala's poetry is a totally dash recording to subjective responses, मतलब इम्प्रेशनिस्टिक, इम्प्रेशनिस्टिक है ना, इम्प्रेशनिस्टिक। तो अब आप लोगों का ये होमवर्क है कि आप लोग इसके बारे में पता कीजिए कि इम्प्रेशनिस्टिक, इम्प्रेशनिस्टिक क्या होता है, ठीक है। Fire hymn deals with ghat, कैसा ghat? Burning ghat. Question number 17, the term debauchery fire hymn stands for, है ना। डिबोचरी का मतलब फायर हिम कविता में क्या है? तो डिबोचरी का मतलब होता है इमोरल बिहेवियर, मतलब असभ्य व्यवहार को ही डिबोचरी कहा गया है इस कविता में। So these are the 17 objectives of fire hymn, a very important objectives. So now move to the subjective question. So question number 1, ये थोड़ा क्वेश्चन का जो फॉन्ट है वो थोड़ा छोटा-छोटा है, लिखने के पीरियड मैंने इसको एडिटिंग नहीं कर पाया है, लेकिन देख लेते क्या है। सो क्वेश्चन नंबर 1 है, how did the passer by get frightened, यानी कि पासर बाई कैसे डर रहे थे। पासर बाई मतलब होता है राहगीर, है ना, तो राहगीर कैसे डर रहे थे? आंसर है तो passer by got frightened to see the fire and the dreadful scene at the ghat, यानी कि जो फ-, अ, पासर बाई थे, जो, अ, पथिक थे, राहगीर थे, वो डर रहे थे आग को देखकर जो घाट पे जल रहा था, वहाँ के दर्दनाक माहौल को देखकर वो काफ़ी डर रहे थे। Question number 2, which event does the expression the burning ghat, है ना, बर्निंग घाट का एक्सप्रेशन क्या है, क्या है? The expression the burning ghat refers to the place where dead bodies are usually cremated, मतलब डेड बर्निंग घाट का यहाँ पे कविता मतलब क्या है? तो डेड बॉडी का कविता मतलब है एक ऐसा जगह जहाँ पे डेड बॉडी को जलाया जाता हो।
Question number three, where do you think is the ghat located? आप कहाँ सोचते हैं कि घाट कहाँ था? किसी न किसी नदी के किनारे होगा। तो the ghat is located on the bank of river. यहाँ पे द है, इसको यहाँ पे एच आई ई जो है, जो एच आई ई है, इसको आप द कर दीजिएगा। The ghat is located on the bank of the river. Question number four, why does he say that the redness of the fire is cruel? उन्होंने क्यों कहा है कि आग की लालीपन काफ़ी क्रूर है, क्यों कहते हैं? He says that the redness of the fire is so cruel that is swallowed everything. उन्होंने ऐसा इसलिए कहा है कि आग का जो लालीपन होता है वो काफ़ी क्रूर होता है क्योंकि वो हर चीज़ को निगल जाती है, मतलब हर चीज़ को जला देती है। आगे है, why does the speaker reveal his religious identity? कवि अपनी रिलीजियस पहचान को क्यों दर्शाता है इस कविता में? The speaker reveals his religious identity by telling that he is Parsi by birth because a Parsi believes that there is a continuing struggle in the world between the force of light and dark, and as such the Parsis dispose of the dead bodies on a structure called Tower of Silence. ठीक है, तो स्पीकर ने अपनी, अ, अपने धर्म के पहचान को इसलिए बताता है क्योंकि पारसियों को शुरू से ही काफ़ी प्रताड़ना झेलनी पड़ी है, है ना, उन्हें मारा पीटा गया है। और साथ ही साथ वो इस कविता में ये भी दिखाते हैं कि वो अपने उनके घराने में जो व्यक्ति डेथ कर जाते हैं वो उन्हें जलाते नहीं, दफनाते नहीं, बल्कि उन्हें टावर ऑफ साइलेंस पे रख देते हैं, है ना, जिस पे दूसरे जीव आकर उन्हें खा लेते हैं। So this are the five question of fire hymn and these are the very important questions, so you will have to remember and write down on your copy. Okay, so these are the questions and summary. So अब आप लोगों का ड्यूटी ये है कि आप इसको अच्छे से याद कीजिए और इसके बाद सिर्फ और सिर्फ लास्ट चैप्टर बचता है अ मैरिज प्रपोजल, और मैंने आपको बताया कि मैं उसको पढ़ रहा हूँ, जैसे मैं उसको पढ़ दूँगा उसका समरी और क्वेश्चन आंसर मैं आपको दे दूँगा। Thank you.